Quick particle simulation. इस वीडियो में हम चेक करेंगे कि कोई भी ऑब्जेक्ट पार्टिकल्स इमिट कैसे करे। इसके लिए सबसे पहले हम इस क्यूब को डिलीट कर देंगे। उसके बाद शिफ्ट ए प्रेस करेंगे और एक प्लेन डाल देंगे। प्लेन में सिमुलेशन सबसे बढ़िया दिखता है, इसमें भी हम कर सकते हैं। ऐसे करके इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे और इसको जेड डायरेक्शन है अप मूव कर देंगे। जी प्रेस करके इसको मूव करेंगे जेड डायरेक्शन में इस तरह से। तो हमने एक बढ़िया सा सिमुलेशन बना लिया है। इसके लिए हमें सबसे पहले पार्टिकल्स में जाना पड़ेगा। पार्टिकल्स यहाँ पे प्रॉपर्टीज पैनल में पार्टिकल्स से यहाँ पे हमें न्यू पार्टिकल्स देने हैं। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इमीटर आ जाता है, अगर हेयर करना है तो हेयर भी कर सकते हैं, पर पार्टिकल्स सिमुलेशन नहीं होता, तो इसके लिए इमीटर में जाएंगे। इमीटर में जाने के बाद जैसे ही हम यहाँ पे स्पेस बार दबा के प्ले करेंगे, यहाँ अपने आप ये पार्टिकल्स ड्रॉप होने लगे, बारिश चालू हो गई पूरी की पूरी। हम देख सकते हैं कैसे बारिश हो रही है। तो इस तरह का पार्टिकल सिमुलेशन चालू हो गया। अभी यहाँ पे पार्टिकल्स में नॉर्मल पार्टिकल्स आ रहे हैं, पर अगर हम लोगों को इसमें कोई स्पेशल पार्टिकल्स ड्रॉप करने हो, जैसे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसमें है नंबर, सीड, फ्रेम, कहाँ से कहाँ तक आपको करने हैं। फिर यहाँ पे वेलोसिटी टैब में बहुत सारे फंक्शन दिए हुए, जैसे कि हम नॉर्मल वेलोसिटी से कर रहे हैं, टेंजेंट है। फिर यहाँ पे जो भी सारे ऑप्शन है उसके मुताबिक हम उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। अगर हम फिजिक्स में गए तो पार्टिकल्स का स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि स्पेस बार प्रेस करके हम यहाँ पे मूव करेंगे ऐसे तो ये सिमुलेशन हो रहा है। पर अगर यहाँ पे हमने डैम्पनिंग को ज़्यादा कर दिया तो पार्टिकल्स बहुत ही स्लो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं डैम्पनिंग जैसे ही ज़्यादा वैसे वैसे उसको फ्रिक्शन लगना चालू हो गया। इसको कम किया, अभी देखिए इसका सिमुलेशन इस मुताबिक हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर यहाँ पे हम इसको टाइमलाइन को थोड़ा सा ऊपर कर ले और अगर यहाँ पे हम आई प्रेस करें तो इसका की फ्रेमिंग भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं कर्सर रख के आई प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे की फ्रेम हो गया। तो अभी की फ्रेम को अभी पहले हम डिलीट कर देंगे।
तो फिर इसको वापस से 0 कर देंगे। अभी हम यहाँ पे पार्टिकल्स में पार्टिकल्स अगर बदलने होंगे तो कैसा करेंगे, तो शिफ्ट ए प्रेस करके एक मंकी डाल देंगे और इसको एक कलेक्शन में ऐड करेंगे। तो एम प्रेस करेंगे और न्यू कलेक्शन में जाके कलेक्शन 2, ओके। अभी यहाँ पे वापस से इसको सिलेक्ट कर लेंगे और जो हमारा पार्टिकल इमिटर है उसमें जाएंगे रेंडर में। हम रेंडर में जाएंगे तो यहाँ पे हमें पूछ रहा है कि रेंडर एज, तो हम अभी पाथ कर रहे हैं, पर अभी अगर हम चाहें तो कलेक्शन भी कर सकते हैं। यहाँ पे सुजान मंकी है उसको हम पहले गायब कर देंगे यहाँ पे आई पे क्लिक करके, ताकि हमें सिमुलेशन ठीक से दिखे। यहाँ पे कलेक्शन हमने लिया है, पर इंस्टेंट कलेक्शन में क्या है तो अपने पास 1 और 2 है, तो हम 2 कलेक्शन नंबर 2 देंगे। तो जैसे हम यहाँ पे भी स्पेस बार पे क्लिक करेंगे पूरा का पूरा मंकी अभी हो गया है। अभी यहाँ पे मंकी की साइज भी हम बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे स्केल दिया हुआ है रेंडर में, तो ये जैसे हम स्केल बढ़ी की मंकी की साइज बढ़ गई। तो हमें दिख रहा है कि कैसे हमारा मंकी, यहाँ मंकी की बारिश हो गई। हम देख सकते हैं पूरे के पूरे मंकी की बारिश हो गई। अभी मान लीजिए ये नीचे तो गिर रहा है, पर अगर किसी चीज से टकराएगा तो कैसा रहेगा, तो इसके लिए हम यहाँ पे एक नीचे एक और ऑब्जेक्ट दे देंगे जिससे हम उसका कोलिजन करवाएंगे। तो शिफ्ट ए प्रेस करेंगे और एक क्यूब डाल देंगे, मेश में जाके एक क्यूब डाल देंगे। अभी क्यूब तो हमारा बन गया है, पर ये इसमें कोलिजन ठीक से होगा नहीं, तो इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। इसके लिए हम इसको एस प्रेस करेंगे और एक्स डायरेक्शन में थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इसमें वापस एस प्रेस करके जेड डायरेक्शन में थोड़ा सा छोटा कर देंगे। अभी हम यहाँ पे एडिट मोड में जाएंगे। एडिट मोड में दो वर्टिसेस सिलेक्ट कर लेंगे, first and second, shift press करके। अभी इस वर्टिसेस को हम डाउन ले जाएंगे, जी प्रेस करेंगे और जेड डायरेक्शन में इसको डाउन करेंगे इस तरह से, ताकि हमारा एक वेज बन जाए। अभी हम इसके ऊपर कोलिजन करवाएंगे। कोलिजन करवाने से पहले इसको ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे और इसमें फिजिक्स में जाएंगे, फिजिक्स प्रॉपर्टीज पे क्लिक करके कोलिजन पे क्लिक करेंगे। तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी कोलिजन कर दिया है। अगर जो भी पार्टिकल्स इससे टकराएगा वो कोलाइड होगा। तो यहाँ पे हम क्लिक करके चेक कर सकते हैं, जो भी पार्टिकल्स इनसे टकरा रहे हैं वो पूरा का पूरा कोलाइड हो रहा है और ये पूरा का पूरा कोलिजन हो रहा है और मतलब नॉर्मल पार्टिकल्स की तरह ये काम कर रहे हैं। यहाँ पे हम बंदर की प्रॉपर्टीज भी चेंज कर सकते हैं, कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं अगर हमने इसमें मटेरियल असाइन किया तो। देख सकते हैं अपना कोलिजन किस तरह से हो रहा है।
तो हमने पार्टिकल सिमुलेशन कम्प्लीटली चेक कर लिया है, किस तरह से पार्टिकल्स को सिमुलेट करना है। आप बाकी के पार्टिकल सिमुलेशन प्रॉपर्टीज को ट्राई कर सकते हैं।